Okay, so mineral nutrition ये अभी हम लोग देखेंगे। और मिनरल न्यूट्रिशन जो है इसमें सबसे पहले हमें यहाँ पे ये देखना है कि न्यूट्रिएंट क्या होते हैं और न्यूट्रिएंट के बाद फिर मिनरल न्यूट्रिशन क्या होता है। तो देखो बेटा, जैसे कि सपोज ये एक प्लांट है, ओके, और इस प्लांट को यदि फूड का प्रिपरेशन करना है, यदि फूड बनाना है तो सबसे पहले इस प्लांट को, ये जो प्लांट की लीफ है ये डेवलप करनी पड़ेगी। और इस लीफ को सबसे पहले क्लोरोफिल जो है ये सिंथेसिस करनी होगी, क्योंकि फोटोसिंथेसिस के लिए क्लोरोफिल चाहिए होता है। और क्लोरोफिल का यदि फॉर्मेशन करना है तो क्लोरोफिल के फॉर्मेशन के लिए मैग्नीशियम जो है इसकी रिक्वायरमेंट होती है। समझ गए बेटा?
Yes.
तो क्लोरोफिल के फॉर्मेशन के लिए मैग्नीशियम और क्लोरोफिल के फॉर्मेशन की जो प्रोसेस होती है उसमें Fe+ iron जो होता है ये एज अ कैटलिस्ट की तरह काम करता है। समझ गए बेटा? तो इस प्लांट को एटमॉस्फेयर से लाइट तो मिल गया, साथ ही साथ इसे कार्बन डाइऑक्साइड जो है ये भी मिल गया। इधर से उसने वाटर को भी एब्जॉर्ब कर लिया है, जिसकी हेल्प से फाइनली ये कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन का सिंथेसिस करेगा, ये फॉर्मेशन करेगा। बट इसके लिए अगेन इसको रिक्वायरमेंट जो होगी, ये देखो फॉस्फोरस चाहिए इसको, बोरॉन चाहिए इसको, कार्बन चाहिए इसको, हाइड्रोजन चाहिए इसको, मैग्नीशियम चाहिए इसको, सल्फर चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, सोडियम चाहिए, नाइट्रोजन चाहिए, फॉस्फोरस चाहिए और पोटेशियम चाहिए। तो ये कहाँ से आएंगे? तो ये सारे सब्सटेंसेस जो है जिसे क्या कहते हैं बेटा, न्यूट्रिएंट्स। क्या कहते हैं ये, कहलाते हैं न्यूट्रिएंट्स। तो देखो न्यूट्रिएंट को हम डिफाइन करेंगे क्या होता है। तो न्यूट्रिएंट्स जो है ये एक केमिकल सब्सटेंस होता है। क्या चीज? Nutrient are the chemical substance that function, यदि हम उसका फंक्शंस देखें तो एज अ रॉ मटेरियल, क्या कह सकते हैं हम, as a raw material for the synthesis of As a raw material for the synthesis of एक तो स्ट्रक्चरल और साथ ही साथ क्या कह सकते हैं हम, Functional unit या फिर फंक्शनल सब्सटेंस, और वो भी किसके लिए, एक लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए।
Functional.
तो ये जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो यहाँ पे आप देख रहे हो, इसके लिए जो भी न्यूट्रिएंट्स है, जो भी केमिकल सब्सटेंस है, वो उनका हम यूज़ करेंगे एज अ रॉ मटेरियल, ठीक है, जिसकी वजह से एक स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट का सिंथेसिस हो जाएगा। ये क्या कहलाएगा, न्यूट्रिएंट। अब मिनरल न्यूट्रिशन की हम बात करें, क्या चीज़, यदि हम मिनरल न्यूट्रिशन की हम बात करें तो मिनरल न्यूट्रिशन क्या होता है? तो मिनरल न्यूट्रिशन जो होता है, सिंपल टर्म में यदि हम समझे तो ये जो है ये एक इनऑर्गेनिक सब्सटेंस, कैसे बेटा, एक इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस है जो कि ऑब्टेन हो रहे हैं कहाँ से बेटा, सॉइल से। कौन ऑब्टेन कर रहा है, प्लांट ऑब्टेन कर रहा है। तो फ्रॉम the soil जो प्लांट ऑब्टेन कर रहा है और ऑब्टेन होने के बाद फिर इसका जो फंक्शंस जो है वो कैसा है, as a raw material, raw material की तरह इसका यूटिलाइजेशन होगा, जिससे क्या होगा, सिंथेसिस होंगी। क्या सिंथेसिस होगा बेटा, वही थोड़ी देर पहले बताया, स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट, तो उसको हम क्या कहेंगे, मिनरल न्यूट्रिशन। देखो न्यूट्रिएंट और मिनरल न्यूट्रिशन में डिफरेंस समझा। न्यूट्रिएंट एक केमिकल सब्सटेंस होता है जिसका यूज जो है प्लांट करते हैं। तो प्लांट जब उस केमिकल सब्सटेंस का यूज़ करेंगे, एब्जॉर्ब करेंगे और जो उन्हें चाहिए उसका सिंथेसिस करेंगे, तो उसे मिनरल न्यूट्रिशन कहेंगे, ठीक है, और उस केमिकल सब्सटेंस को न्यूट्रिएंट कहेंगे। तो क्वेश्चन ये है कि ये जो प्लांट है, ठीक है, how plant absorb this all substances, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है। तो यही तो हमें यहाँ पे समझना है। तो जिसमें हम लोग मिनरल न्यूट्रिशन जो है ये समझते हैं क्या होता है। ओके, तो पहली चीज़ तो ऑल ऑर्गेनिज्म जिसको रिक्वायरमेंट है, मैक्रोमोलिक्यूल्स जैसे कार्बोहाइड्रेट चाहिए उसे, प्रोटीन चाहिए उसे, फैट चाहिए उसे, वाटर चाहिए उसे, मिनरल्स चाहिए, किस चीज़ के लिए, अपनी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए। ओके, तो अब यहाँ पे जो ग्रोथ और डेवलपमेंट जो हो रहा है, क्या चीज़, यदि हम यहाँ पे ग्रोथ और डेवलपमेंट की यदि हम बात करें तो ये जो ग्रोथ एंड जो डेवलपमेंट जो हो रहा है प्लांट में, ये कैसे होगा, तो इसके लिए हम लोगों को यहाँ पे कुछ कंसेप्ट समझना है बेटा। सबसे पहले यहाँ पे हमें क्या देखना पड़ेगा, यहाँ पे हम लोगों को समझना पड़ेगा इसेंशियल एलिमेंट क्या होते हैं।
सबसे पहले। और इसेंशियल एलिमेंट जो होता है तो इसमें बेटा क्या चीज, इनका जो क्राइटेरिया होता है किस चीज का, इसेंशियलिटी का। ओके, सबसे पहले हम लोग वो देखेंगे इसेंशियलिटी का क्राइटेरिया क्या है। साथ ही साथ ये जो इसेंशियल एलिमेंट्स है कितने टाइप के होते हैं, फिर टाइप्स होने के बाद एक्चुअल इनका फंक्शन क्या होता है ये हम लोग देखेंगे। फंक्शंस के बाद फिर फाइनली यहाँ पे इनकी जो डेफिशिएंसी जो है, यदि उनको प्रॉपर अमाउंट में उन सब्सटेंस नहीं मिला तो उससे कुछ ना कुछ डेफिशिएंसी होंगी, तो वो जो सारी डेफिशिएंसी जो है, ठीक है, उसके क्या सिम्टम्स यहाँ पे हो सकते हैं। ओके, किस चीज़ के, ये इसेंशियलिटी के। और यदि ये ज़्यादा मिल गया तो इससे कुछ ना कुछ टॉक्सिसिटी भी तो होगी। तो यहाँ पर हम लोग यही सारे क्राइटेरिया जो है वो समझने वाले हैं, ठीक है, जिसमें हम लोग एक बहुत अच्छी टेक्निक्स जो है वो हम देखेंगे, जिसे कहते हैं हाइड्रोपोनिक्स। क्या कहते हैं? हाइड्रोपोनिक्स। तो हाइड्रोपोनिक्स क्या होता है वो हम देखेंगे। उसके बाद फिर जो भी सब्सटेंसेस यहाँ पर प्लांट ने ये एब्जॉर्ब किया, इस प्लांट ने जो सब्सटेंसेस को, तो ये कैसे एब्जॉर्ब हो रहे हैं और एब्जॉर्ब होने के बाद प्लांट में ये कैसे आगे पास हो रहा है, मीन्स ट्रांसलोकेशन। तो ये कैसे ट्रांसलोकेट होगा ये हम देखेंगे। और उसके बाद फिर नाइट्रोजन का जो मेटाबॉलिज्म है, नाइट्रोजन फिक्सेशन, नाइट्रोजन साइकिल जो होती है क्या होती है वो हम देखेंगे। ओके, समझ में आया बेटा? तो इसमें बेटा इसेंशियल एलिमेंट्स की यदि हम बात करें ना, तो अभी तक के टोटल 105 जो एलिमेंट्स हैं जो अभी तक के डिस्कवर्ड हो चुके हैं। 105 क्या है बेटा, ये एलिमेंट है जो अभी तक के डिस्कवर्ड हो चुके हैं। इस 105 में प्लांट की यदि हम बात करें तो 60 जो है, मोर देन 60, ठीक है, इसके आसपास प्लांट में देखने को मिले। इसमें क्वेश्चंस जो है जनरली एग्जाम में पूछा जाता है, जैसे सिलेनियम, ठीक है, इसी के साथ साथ एक गोल्ड, ठीक है। कुछ प्लांट जो होता है ना, जैसे जहाँ ग्रो करते हैं तो सिलेनियम जो है, गोल्ड या फिर स्ट्रॉन्शियम, ठीक है, ये तीन जो कंपोनेंट्स जो है आप लोगों को जनरली देखने को मिलेंगे। ये एक रेडियो एक्टिव सिलेनियम जो है, तो जो मिनरल्स यदि हम देखें तो more than 60 element out of 105 जो डिस्कवर्ड हुआ, तो कुछ प्लांट जो बेटा एक्युमुलेट कर रहा है, क्या कर रहा है ये प्लांट, एक्यूमुलेशन जो है, ठीक है, तो एक्युमुलेशन जैसे सिलेनियम का एक्युमुलेशन होता है बेटा, कुछ प्लांट गोल्ड को करते हैं, और जनरली कुछ प्लांट जहाँ ग्रो करते हैं, जैसे जहाँ पे न्यूक्लियर टेस्ट जहाँ पर हो रहा है तो वहाँ पे रेडियो एक्टिव स्ट्रोंशियम जो होता है वो भी देखने को मिलता है बेटा। ठीक है, तो हम लोग बेटा मिनरल्स को डिटेक्ट कर सकते हैं वहाँ पर जनरली। ठीक, तो ये प्लांट स्पीसीज जो बेटा ये पूछा जाता है, वैसे तो हमारे एनसीईआरटी ने नहीं दिया तो भी याद रख लो, एक एस्ट्रागुलस स्पीसीज है वो सिलेनियम एक्यूमुलेट करता है। फैसेलिया स्पीसीज जो है वो गोल्ड का एक्यूमुलेशन करता है, और बार्ली का जो प्लांट होता है, ठीक है, ये स्ट्रॉन्शियम जो है ये एक्यूमुलेट करता है। अब हाइड्रोपोनिक्स क्या होता है ये हम समझ लेते हैं बेटा सबसे पहले तो। ओके, तो हाइड्रोपोनिक्स जो है बेटा एक टेक्निक्स जिसमें हम लोग क्या बेटा एक सॉइललेस कल्टीवेशन करते हैं, मतलब प्लांट को हम एक न्यूट्रिएंट सॉल्यूशन जो है विदाउट सॉइल हम ग्रो कराते हैं। ये देखो, ये इस तरह से जूलियस वॉन सेक्स जो है जर्मनी के हैं, 1860 में इस कंसेप्ट को उन्होंने डेमोन्स्ट्रेट किया था, और एक न्यूट्रिएंट सॉल्यूशन जिसको ऑप्टिमम जो है एयर भी दी गई, ऑप्टिमम पीएच भी वहाँ पे प्रोवाइड किया गया और न्यूट्रिएंट भी प्रोवाइड किया गया। ठीक है, तो जूलियस वॉन सेक ने जब फाइनली यहाँ पे देखा तो इस तरह से एक प्लांट जो है कॉटन का वहाँ पे ग्रो किया है। ठीक है, तो इस टेक्निक को क्या कहा बेटा, हाइड्रोपोनिक्स। फिर इसमें कुछ और मॉडिफिकेशन हुआ। मॉडिफिकेशन कैसा हुआ, तो मॉडिफिकेशन यहाँ पे जो हुआ तो देखो हाइड्रोपोनिक्स जो है इसका यूज किस चीज़ के लिए किया गया बेटा, जो इसेंशियल एलिमेंट्स जो होते हैं ना, जो प्लांट के लिए रिक्वायरमेंट होते हैं उसको आइडेंटिफाई करना है, तो उसके लिए इस टेक्निक का यूज़ किया गया। और साथ ही साथ यदि उसका डेफिशिएंसी हो जाए तो प्लांट में क्या हो सकता है उसको देखने के लिए, तो यहाँ पे देखो ये पंप लगाया हुआ बेटा और एक पाइपलाइन यहाँ पे बिछा दी गई है, और ये पाइपलाइन की हेल्प से प्लांट में यह स्प्रे किया जा रहा है इस तरह से। ठीक है, तो प्लांट में स्प्रे किया जा रहा है टाइम टू टाइम, और अलग अलग टाइम पे प्लांट में होने वाली ग्रोथ जो है वो देखी गई, और कुछ प्लांट नहीं दिया गया तो उससे उन पे क्या सिम्टम्स हो सकते हैं, कुछ डेफिशिएंसी हो सकती है क्या, वो भी यहाँ पे देखा गया। तो प्लांट रूट को एक न्यूट्रिएंट सॉल्यूशन में, ठीक है, डुबा के रखा, ये हम कह सकते हैं, और कुछ मॉलिक्यूल जो एलिमेंट है उसको रिमूव हुआ, कुछ ऐड किया अलग अलग कंसंट्रेशन पर। ठीक है, जिसकी हेल्प से फाइनली जो है एक चीज़ समझ में आ गई कि जो प्लांट है उसकी कुछ डेफिशिएंसी यदि हो जाए प्लांट में यदि मिनरल्स की तो क्या हो सकता है। तो इस तरह से हाइड्रोपोनिक्स की हेल्प से कमर्शियल प्रोडक्शन जो है कुछ वेजिटेबल्स, जैसे आप देख रहे हो यहाँ पर टोमेटो हो गया या सीडलेस कुकुम्बर हो गया या फिर लेट्यूस जो प्लांट है, ठीक है, इसका यहाँ पे कमर्शियल प्रोडक्शन जो है आज के टाइम पे किया जा रहा है।
ठीक है। तो ये एक टेक्निक्स है बेटा, हाइड्रोपोनिक्स टेक्निक्स, सॉइललेस कल्टीवेशन, जिससे हम किसी भी मिनरल्स को यदि हम हटा दें तो प्लांट की ग्रोथ पे क्या इफेक्ट होता है या कौन से एलिमेंट जो है इसेंशियल है, ये हम फाइंड कर सकते हैं। ओके बेटा, ठीक है, समझ में आ गया। तो अब देखो, जैसे कि आपको ये भी याद है कि हम लोगों ने डाइजेशन का स्टडी किए, हमने सर्कुलेशन का स्टडी किए, तो एक चीज़ तो हमें समझ में आ गई कि हमारे बॉडी को केमिकल की नीड होती है, और यही सेम प्रोसेस जो प्लांट में हो रहा है और एनिमल में, दोनों भी जगह बेटा सेम होता है।
Yes.
ऐसा नहीं है कि एनिमल में अलग होगा और प्लांट में अलग होगा। तो हमें जो न्यूट्रिएंट्स मिल रहा है वो तो प्लांट से मिल रहा है, लेकिन प्लांट्स को जो है कहाँ से मिलेगा, तो मिट्टी से मिलेगा। समझ गए। तो हाइड्रोपोनिक्स में हमने क्या देखे कि कोई प्लांट को किसी सब्सटेंस का, मिनरल्स का यदि डेफिशिएंसी हो गया है तो डेफिशिएंसी सिम्टम्स को हम पता कर सकते हैं। ओके, समझ में आ गया। तो अभी हम लोग क्राइटेरिया देखेंगे कुछ एसेंशियलिटी के, कि आखिरकार क्या क्राइटेरिया हो सकते हैं एसेंशियलिटी को लेकर के। तो ये हम समझते पहले, फिर उसके बाद हम और आगे बढ़ते हैं। तो इसेंशियल मिनरल एलिमेंट्स जो है क्या है, ये अब हम यहाँ पर समझेंगे। तो इसेंशियल मिनरल एलिमेंट्स नाम से समझ में आ रहा है बेटा कि मोर देन 60 एलिमेंट्स जो है, ठीक, आउट ऑफ 105 जो डिफरेंट प्लांट में प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, तो कुछ प्लांट स्पीसीज जो है सिलेनियम एंड गोल्ड एक्युमुलेट करता है, ये भी मैंने थोड़ी देर पहले आपको समझाया। कुछ प्लांट जो है बेटा जहाँ पे न्यूक्लियर टेस्ट साइट होती है वहाँ पे ग्रो करता है, जैसे रेडियो एक्टिव स्ट्रोंशियम। ठीक है, समझ में आया। ओके, फिर इसके बाद यहाँ पे कुछ टेक्निक्स की हम बात करें जिसकी हेल्प से हम डिटेक्ट कर सकते हैं मिनरल्स जिसका very low concentration means 10⁻⁸ gram per millilitre, इतना कंसंट्रेशन जो है हम कुछ टेक्निक की हेल्प से ऑब्जर्व कर सकते हैं, जिससे हमें समझ में आता है कि प्लांट जो है उसे इतना कितना कंसंट्रेशन दिया जाए, कितना नहीं, कितना देंगे तो क्या होगा, ये सारी चीज़ें हमें जो है यहाँ पे समझ में आएंगी। ओके, तो अभी यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जैसे आप लोगों ने पीरियोडिक टेबल का भी स्टडी किए हैं, nitrogen, phosphorus, potassium, magnesium, sulphur, calcium, boron, chloride, chlorine, manganese, iron, nickel, copper, zinc, molybdenum, hydrogen, carbon, oxygen.
तो ये जो सब्सटेंसेस जो यहाँ पर आप लोग देख रहे हो, तो ये जो है ये प्लांट के लिए क्या है बेटा, इसेंशियल है। तो ये जो इसेंशियल है, तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग क्राइटेरिया देखते हैं इसेंशियलिटी का किसी भी एलिमेंट्स की, फिर वो कितना प्लांट के लिए इसेंशियल होता है, ठीक है, कितना अमाउंट उसका नेसेसरी है वो हम देखेंगे। तो जो मिनरल्स प्लांट को बेटा डायरेक्ट या तो रिप्रोडक्शन या उसकी जो नॉर्मल ग्रोथ में यूज आए उतना उसका रिक्वायरमेंट होता है, तो वो कहलाता है बेटा इसेंशियल एलिमेंट। जो डायरेक्टली उसको यदि नहीं दिया जाए तो डायरेक्टली उसकी ग्रोथ अफेक्ट हो जाएगी। और कुछ ऐसे होते हैं जो इनडायरेक्ट भी प्लांट के लिए चाहिए होता है, तो उसको नहीं हम कहेंगे इसेंशियल, ठीक है। तो प्लांट की जो ग्रोथ या रिप्रोडक्शन की हम बात करें, ठीक है, उसके लिए चाहिए चाहिए, यदि वो नहीं रहा तो प्लांट ग्रोथ नहीं चलेगी बेटा, समझे, अफेक्ट हो जाएगी। तो नॉर्मल ग्रोथ मतलब प्लांट की जो नॉर्मल ग्रोथ के लिए जो नीडेड होता है, जो रिप्रोडक्शन के लिए नीडेड होता है, ठीक है, तो वो क्या कहलाएगा, needed for the growth and reproduction. यदि एब्सेंस हुआ वो एलिमेंट तो प्लांट का लाइफ साइकिल कंप्लीट नहीं होगा, सीड नहीं बनेगा। Point number 1। Point second, यदि ये इसेंशियल है तो इसको कोई और दूसरा एलिमेंट रिप्लेस नहीं कर सकता, और उसका डेफिशिएंसी हो गया तो दूसरा एलिमेंट के वजह से उसका काम ही नहीं चलेगा, तब हम उसे कहेंगे कि वो इसेंशियल है। और डायरेक्ट उसके न्यूट्रिशन का वो हिस्सा होना चाहिए बेटा, मेटाबॉलिज्म से नहीं बनना चाहिए, ठीक है। डायरेक्टली जो है प्लांट क्या कह सकते हैं, डायरेक्टली इन्वॉल्व होना चाहिए प्लांट के, ठीक है, वो मेटाबॉलिज्म की वजह से नहीं आना चाहिए। तो ओनली 17 एलिमेंट ऐसे है बेटा जो प्लांट ग्रोथ और मेटाबॉलिज्म के लिए एसेंशियल होते हैं। तो ये 17 एलिमेंट क्या होते हैं वो हम देखते हैं, जिसमें से प्लांट को ज़्यादा चाहिए तो उसको हम मैक्रो कहेंगे, और प्लांट को बहुत कम चाहिए तो उसे हम क्या है, माइक्रो एलिमेंट कहेंगे, ठीक है। तो एक मैक्रो आता है और एक माइक्रो न्यूट्रिएंट्स आता है। तो मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स क्या होता है वो हम समझ लेते हैं बेटा, ठीक है। तो पहली चीज़ तो यहाँ पे मैक्रो और माइक्रो, तो इसे हम समझ लेते हैं सबसे पहले, ठीक है, क्या होते हैं। तो पहली चीज़ तो न्यूट्रिएंट्स की यदि हम बात करें तो प्लांट को डेली लाइफ में यदि हम देखें तो एक नॉर्मल कंसंट्रेशन हम कह सकते हैं 10 मिली मोल पर केजी। यदि प्लांट को 10 मिली मोल पर केजी से ज़्यादा यदि प्लांट को चाहिए तो उसे हम क्या कहेंगे, मैक्रोन्यूट्रिएंट।
ठीक है, एक्सेस, ठीक है, उसके प्लांट के ड्राई मैटर के अकॉर्डिंग कैलकुलेट करेंगे बेटा, समझे। और यही चीज यदि उससे कम चाहिए तो वो क्या कहलाएगा, वो कहलाएगा माइक्रो न्यूट्रिएंट। ठीक है, तो मैक्रो में देखो एक ट्रिक आती है, जैसे ट्रिक याद रखना, PK, P मतलब क्या हो गया, potassium, sorry phosphorus, potassium, calcium, carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, sulphur और मैग्नीशियम। ये जो एलिमेंट्स है प्लांट को ज़्यादा चाहिए होता है बेटा, इसलिए इसे मैक्रो न्यूट्रिएंट कहते हैं। इसमें आप ट्रिक याद रखना, जैसे कि पीके मूवी आई थी ना, देखे ना आपने, तो पीके जो है का कौन, पीके ये हो गया का कौन, CHON कौन सा मग, तो पीके का कौन सा मग, ये जो है ये हो गया क्या चीज़ बेटा, मैक्रो। और पीरियोडिक टेबल जो याद होगा आपको, scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, zinc, ठीक है, याद है ना। तो वो वाला जो है बेटा लॉजिक लगा लीजिए, वो आते हैं माइक्रो में। ठीक है, तो इस तरह से टोटल कितने हो गए, कितने चाहिए,
17।
थोड़ी देर पहले समझाया था मैंने। ठीक है, टोटल कितने चाहिए बेटा, तो टोटल यहाँ पे 17 एलिमेंट्स हमें चाहिए। ठीक है, तो 8 और 9 का यहाँ पे कैलकुलेशन आएगा, कितना, 8 और 9। तो based on quantitative requirement essential elements के 2 टाइप्स होते हैं, एक मैक्रो और दूसरा माइक्रो। ओके, तो अभी यहाँ पे मैक्रो में मैंने कार्बन बताया आपको, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, sulphur, ठीक है, ये प्रेजेंट होते हैं प्लांट में लार्ज अमाउंट में, मोर देन 10 मिलीमोल पर केजी के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो ये सारे एलिमेंट्स जो आप यहाँ पर देख रहे हो, ठीक है, ये क्या है, मैक्रो, जिसमें कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जो है ये जनरली प्लांट में कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर के थ्रू जो है ये एब्जॉर्ब होते हैं। ठीक है, सॉइल एज मिनरल न्यूट्रिशन के फॉर्म में। तो ये क्या हो गया बेटा, ये हो गया मैक्रो। लेकिन यही चीज़ हम माइक्रो की हम बात करें तो माइक्रो में क्या आएगा बेटा, माइक्रो में आ जाएगा आयरन, माइक्रो में आ जाएगा क्या चीज़, Manganese, copper, molybdenum, zinc, boron, chloride, nickel. ठीक है, याद आ रहा है?
Yes.
वही देखो Cr, Mn, Fe, cobalt को छोड़ दो यहाँ पर, फिर Ni, copper, zinc, ये आपको याद होगा पीरियोडिक टेबल में। ठीक है, और एक मोबाइल चार्जर ऐसे याद रख लेना, MOB, mobile charger, molybdenum, ठीक है, आ रहा है, बोरॉन, और साथ ही साथ क्या है बेटा, क्लोरीन। ये छोड़ दिया जाए तो बाकी सारे हमारे इसी पीरियोडिक टेबल का वही सीक्वेंस में आ जाता है। तो iron, manganese, copper, molybdenum, zinc, boron, chloride, nickel, ये जो होते हैं ये माइक्रो न्यूट्रिएंट है। और हायर प्लांट और सम अदर एलिमेंट भी रिक्वायरमेंट होता है बेटा, जैसे कि क्या दिख रहा है आपको, सोडियम चाहिए, सिलिकॉन चाहिए, कोबाल्ट चाहिए और सिलेनियम चाहिए। ठीक है, फिलहाल हमने वहाँ से कोबाल्ट को अलग कर दिया, लेकिन हायर प्लांट में हम देखें तो ये चाहिए होता है। ठीक है, तो ये जो होते हैं बेटा, ये वाले जो एलिमेंट्स जो प्लांट को चाहिए, ये कहलाते हैं क्या चीज़, बेनिफिशियल एलिमेंट। ऐसा याद रखना, कोना सी से, ठीक है, सिलिकॉन, सिलेनियम, सोडियम, कोबाल्ट। सीसा होता ना, ग्लास, ग्लास का जो कोना होता है, कॉर्नर, तो कोना शीशे जो है बहुत काम का होता है, बहुत बेनिफिशियल होता है। ठीक है, तो कोना शीशे आप इसे ऐसा याद रख सकते हो। ठीक है, तो ये किस में आएगा बेटा, माइक्रो न्यूट्रिएंट में आ जाएगा। ओके, चलो, तो अभी यहाँ पे जो इसेंशियल एलिमेंट्स है based on function and essential element को जनरली 4 कैटेगरी में क्लासीफाई किया गया। ठीक है, 4 कैटेगरी क्या क्या आ रही है, तो 4 कैटेगरी जो है यदि हम देखें तो इसमें पहली चीज़ तो बेटा इसेंशियल एलिमेंट जो होता है, एक तो एनर्जी रिलेटेड कंपाउंड, तो एनर्जी जैसे एटीपी हमें चाहिए, तो एटीपी में क्या चाहिए, फॉस्फोरस चाहिए होता है, याद आ रहा है। क्लोरोफिल जो है उसके का फॉर्मेशन यदि हमें करना है तो Mg++ चाहिए होता है, तो एक एनर्जी रिलेटेड आ जाएगा नंबर 1 कैटेगरी, समझ रहे हो बेटा। फिर एक स्ट्रक्चरल कंपोनेंट जो होता है, कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, देखना ये स्ट्रक्चरल कंपोनेंट में आता है, सेकंड पॉइंट। थर्ड जो होता है बेटा, कुछ एक्टिवेट करता है एंजाइम को और कुछ इनहिबिट भी करता है। तो एक्टिवेट और इनहिबिट जो होता है एंजाइम, जैसे कि फॉर एग्जांपल Mg++ होता है, जिंक प्लस प्लस होता है और मोलिब्डेनम होता है। तो Mg++ बेटा क्या करता है, रूबिस्को याद है, पढ़े हमने, रूबिस्को को एक्टिवेट करता है। फॉस्फोइनॉल पायरुवेट पेप्टेज जो होता है ये भी पढ़े हम लोगों ने, इसके एक्टिवेशन में Mg++ चाहिए। जिंक जो होता है बेटा ये अल्कोहल डिहाइड्रोजनेज जो है उसे एक्टिवेट करता है, और मोलिब्डेनम जो है नाइट्रोजनेज एंजाइम जो होता है उसे एक्टिवेट करता है। तो इस तरह से यहाँ पे जो आप देख रहे हो बेटा, ये जो slide based on function essential element को 4 कैटेगरी में क्लासीफाई किया। Number 1 component of biomolecule and structural element, CHON cone. Component of energy related chemical, जैसे मैग्नीशियम जो है क्लोरोफिल के लिए और फॉस्फोरस ATP के सिंथेसिस के लिए चाहिए। एलिमेंट जो एक्टिवेट और इनहिबिट करता है एंजाइम, Mg++ activator होता है rubisco and phosphoenol pyruvate carboxylase का, जो कि क्रिटिकल एंजाइम होता है फोटोसिंथेसिस कार्बन डाइऑक्साइड फिक्सेशन के लिए। एक्टिवेटर जो होता है अल्कोहल डिहाइड्रोजनेज या मोलिब्डेनम जो है nitrogenase during the nitrogen metabolism. Essential element की हम बात करें तो एक ऑस्मोटिक पोटेंशियल जो सेल में जो हेल्प करता है बेटा, जैसे पोटेशियम जो होता है बेटा स्टोमेटा की क्लोजिंग और ओपनिंग में हेल्प करता है, ठीक है। तो ये अल्टर्ड कर रहा है क्या चीज, ऑस्मोटिक पोटेंशियल। तो ये कुछ एलिमेंट्स है बेटा जो काफ़ी इसेंशियल है। देखो यहाँ पे क्लोरोफिल का स्ट्रक्चर है जिसमें मैग्नीशियम यहाँ पे इन्वॉल्व है, ठीक है। रूबिस्को आप देख रहे हो, स्टोमेटा के ओपनिंग और क्लोजिंग का जो प्रोसेस है, या फिर ये सेल का जो स्ट्रक्चरल कंपोनेंट है, तो ये जो फॉर्म हुआ है तो इसमें जो इन्वॉल्व है वो है बेटा इसेंशियल एलिमेंट। समझ में आ गया बेटा? जल्दी से एक बार रिस्पॉन्स कर दो, यहाँ तक के सारे पॉइंट्स क्लियर है सभी लोगों के?
Yes sir.
Okay great, चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट को देखेंगे अभी। और अभी हम लोग यहाँ पे जो है रोल क्या होता है मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट का, वो हम देखेंगे। तो इसेंशियल एलिमेंट जो है बेटा इसका मेटाबॉलिक प्रोसेस में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है। अब मेटाबॉलिक प्रोसेस में कैसे इंपॉर्टेंट रोल होता है, तो जैसे कि फॉर एग्जांपल जो सेल में उसकी सेल मेम्ब्रेन जो है उसका परमेबिलिटी जो है, परमेबिलिटी फंक्शन, ऑस्मोटिक कंसंट्रेशन को यदि मेंटेन रखना है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम की यदि हम बात करें, या बफरिंग एक्शन की यदि हम बात करें, ठीक है, या फिर एंजाइमेटिक एक्टिविटी, या फिर किसी भी मैक्रोमोलिक्यूल और कोएंजाइम का फॉर्मेशन करना है तो उसका भी एक कंस्टिट्यूएंट जो होता है। तो ये सारे इसमें जो मैक्रो न्यूट्रिएंट है इसका काफ़ी इम्पोर्टेंट एक रोल होता है।
समझे? ये हमें याद रखना है। तो इस तरह से अभी हम मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो है इसका जो रोल है, तो वन बाय वन हम एक एक पॉइंट्स जो है वो हम देखेंगे, जिसकी हेल्प से यहाँ पे एक एक एलिमेंट्स के फंक्शंस को हम जानेंगे। ओके, एक एक फंक्शंस को हम लोग समझेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग देखते हैं क्या चीज़ बेटा, नाइट्रोजन। तो प्लांट जो है बेटा नाइट्रोजन को अमोनियम आयन और नाइट्रेट के फॉर्म में जो है वो क्या कर रहे हैं, एब्जॉर्ब कर रहे हैं। ठीक है, तो अब नाइट्रोजन जो है यदि हम देखें तो इसका क्या क्या रोल होता है। तो नाइट्रोजन का रोल देखो बेटा, पहली चीज़ तो ये रिक्वायर्ड होता है प्लांट को सबसे ज़्यादा अमाउंट में, बहुत ज़्यादा चाहिए, थोड़ा बहुत मिला तो काम नहीं चलेगा, ज़्यादा चाहिए, greatest. Nitrate, nitrite, ammonium ion के फॉर्म में ये लेते हैं प्लांट नाइट्रोजन को। फंक्शंस यदि हम देखें तो प्लांट के लिए बेटा क्या चीज़ इसेंशियल है प्लांट पार्ट के लिए, specially meristematic tissue, metabolically active cell. Major constituent होता है बेटा ये अमाइनो एसिड, प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड। ठीक है, साथ ही साथ क्लोरोफिल, विटामिन और हार्मोन इसके लिए भी। तो इसके लिए मैंने एक ट्रिक जो है आप लोगों को लास्ट टाइम जो है, जो DDS के स्टूडेंट है उन लोगों को बताया था, याद होगा तो। क्या था ट्रिक बेटा? देखो एक ट्रिक, जैसे मैम को पसंद नहीं है कहाँ पे, वाराणसी जाना, और वो भी कब, नाइट में। तो नाइट से आ जाएगा नाइट्रोजन, we से आ जाएगा विटामिन, एस से आ जाएगा हार्मोन, एन से आ जाएगा क्या चीज़ बेटा, एन से क्या आ जाएगा, हेलो, न्यूक्लिक एसिड, पी से क्या आ जाएगा, हेलो,
प्रोटीन।
ओके, और मैम से क्या आ जाएगा, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू और Metabolically active.
Meristematic tissue.
तो MA Metabolically active और एम से मेरिस्टेमेटिक टिश्यू।
Metabolic activity.
तो ये हो गए नाइट्रोजन और उसके फंक्शंस। नेक्स्ट आते हैं हम लोग फास्फोरस पे। तो फास्फोरस जो होता है बेटा जनरली फॉस्फेट आयन के फॉर्म में प्लांट एब्जॉर्ब कर रहे हैं, और इसका एटीपी के सिंथेसिस में कितना इंपॉर्टेंट रोल होता है ये आप खुद भी जानते हो, समझे। तो प्लांट में फास्फोरस जो एब्जॉर्ब हुआ तो प्लांट में किस फॉर्म में हुआ वो हम समझ गए। फंक्शंस क्या होते हैं फास्फोरस के, तो फंक्शंस में पहली चीज़ तो ये सेल मेम्ब्रेन का कंस्टिट्यूएंट है, ठीक है। Certain protein, all nucleic acid और न्यूक्लियोसाइड में फास्फोरस चाहिए। फॉस्फोरिलेशन की जो रिएक्शन होती है उसमें इन्वॉल्व होता है। इसका एक ट्रिक क्या था, सीएम जो है इन्होंने किसी को मार दिया, तो सीएम जो है उन्होंने क्या किया बेटा, प्राण ले लिया, प्राण ऐसा लिखेंगे। तो सीएम जो है उसने प्राण लिया और प्राण लेने पर वो क्या हुआ, फंस गया, पकड़ा गया। तो सीएम जो है प्राण लेने पर फंसे, ठीक है। CM cell membrane, protein, nucleic acid, nucleotide, फंसा, फॉस्फोरिलेशन रिएक्शन, ठीक है बेटा। इस तरह से ये याद रख सकते हो आप लोग। आगे देखते हैं नेक्स्ट, ये हो गया फॉस्फोरस। फिर नेक्स्ट आता है क्या चीज, potassium। Potassium means potassium ion के फॉर्म में जो है एब्जॉर्ब होगा, K+ ion. बहुत ज़्यादा ये भी चाहिए बेटा, स्पेशली मेरिस्टेम, बड और लीव्स और रूट टिप्स को। फंक्शंस हम देखें तो ये एनायन कैटायन बैलेंस को मेंटेन करता है, और साथ ही साथ ये जो इन्वॉल्व होता है प्रोटीन सिंथेसिस में, opening and closing of stomata में, activation of enzyme and maintenance of the turgidity of cell, ठीक है। इतने जो है इसके फंक्शंस हैं। तो इसमें ऐसा याद रखो बेटा, जैसे कि क्या कह सकते हैं, सितंबर में हम लोग क्या है पटियाला जाएंगे, पटियाला मतलब पोटेशियम, और खाली पैदल तो जाएंगे नहीं बेटा, कैसे जाएंगे, कैब करके जाएंगे, कार बुक कर लेंगे उससे जाएंगे। तो अब देखो सितंबर का S, S means stomata,
Tomato.
तो opening and closing of stomata. E means क्या हो जाएगा, एंजाइम का एक्टिवेशन,
Enzyme.
ठीक है, एंजाइम जो है इसका मेंटेनेंस करना है। पी मीन्स क्या हो जाएगा बेटा, प्रोटीन, Protein का सिंथेसिस।
Protein.
और टी मीन्स क्या हो जाएगा, टर्जिडिटी ऑफ सेल, समझ गए।
हम्म।
और कैब मीन्स क्या हो जाएगा, कैटायन एनायन बैलेंस। तो इस तरह से पोटेशियम जो है इसे आप लोग क्या कर सकते हो, याद कर सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट आता है कैल्शियम। कैल्शियम का रोल तो बेटा एवरग्रीन है, ठीक है, हर जगह आप पढ़े होंगे, आपको ऐसे ही याद हो जाएगा सारा कुछ ये। तो कैल्शियम आयन के फॉर्म में इसका एब्जॉर्प्शन होता है, मेरिस्टेमेटिक और डिफ्रेंशिएटिंग टिश्यूज जो है इसके लिए रिक्वायर्ड होता है, और ओल्डर लीव पर यह एक्युमुलेट होता है, ठीक है। आपको याद होगा हम लोगों ने मोबाइल एलिमेंट पढ़े थे। कैल्शियम जो है मोबाइल है या इमोबाइल है, ये बता दीजिए जल्दी से।
इमोबाइल।
मोबिलिटी पढ़ाया था ना मैंने उस दिन आप लोगों को, तो इसमें से कौन सा मोबाइल होता है और कौन सा इमोबाइल होता है, याद आ रहा है? ट्रांसपोर्ट में पढ़े थे हम लोगों ने, रिवाइज किए या नहीं किए? और आवाज़ थोड़ा लाउडली बोलो क्योंकि मुझे आपका आवाज़ नहीं आ रहा है। भूल गए लगता, ये तो भूल गए, ये तो पढ़े ही नहीं, याद करने की कोशिश ही नहीं किए, तो ऐसे में कैसे होगा बेटा? पढ़ना पड़ेगा ना, प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तो क्या क्या फंक्शन कैल्शियम का बेटा? During the cell division का यूज होता है synthesis of cell wall. Calcium pectate के फॉर्म में इसका यूज होता है। Middle lamella of cell wall जो है कैल्शियम पैक्टेट का बना होता है, ठीक है। और साथ ही साथ माइटोटिक स्पिंडल फाइबर जब सेल डिवीजन हो रहा होता है, ठीक है, तो सेल डिवीजन और सेल का फॉर्मेशन जो होता है और नॉर्मल फंक्शनिंग जो है बेटा सेल मेम्ब्रेन, ठीक है, इसके लिए कैल्शियम जो है इसकी रिक्वायरमेंट होती है। ओके, तो आप देखो ये डायग्राम में आपको मिडल लेमिला जो दिखाई दे रहा है, ठीक है, कैल्शियम पैक्टेट से बना हुआ है बेटा, ठीक। कुछ एंजाइम जो है बेटा उसको एक्टिवेट करता है जो generally regulating of metabolic activity में हेल्प करते हैं। तो ये कैल्शियम का फंक्शन हो गया। ओके, समझ में आया बेटा यहाँ तक के क्लियर हुए पॉइंट्स? फिर आगे बढ़ते हैं। इतने में किसी को कुछ पूछना है तो आप पूछ सकते हो, और नहीं तो फाइनली आगे का पोर्शन देखेंगे हम लोग। अरे रिस्पॉन्स करोगे, आगे देखे,
हाँ।
ठीक है। किसी को कुछ पूछना नहीं है?
ओके, तो कैल्शियम हो गया बेटा। नेक्स्ट हम देखेंगे अभी क्या चीज, मैग्नीशियम। तो मैग्नीशियम देखो बेटा, क्लोरोफिल का सिंथेसिस करना है तो ये मैग्नीशियम जो है सेंटर में प्रेजेंट है। तो मैग्नीशियम जो है इसका जो रोल है क्या कर रहा है बेटा, ये प्लांट में डाइवेलेंट मैग्नीशियम आयन के फॉर्म में इसका एब्जॉर्प्शन हो रहा है। एंजाइम को एक्टिवेट करता है ये, रेस्पिरेशन और फोटोसिंथेसिस में हेल्प कर रहा है बेटा। देखो ग्लूकोज से ग्लूकोज 6 फॉस्फेट बनता है तो एटीपी को तोड़ना है, याद है Mg++ वहाँ रिक्वायरमेंट थी। डीएनए और आरएनए के सिंथेसिस में बेटा फॉस्फेट को चिपकाना है, जोड़ना है, तो मैग्नीशियम ही लगेगा। जो रिंग स्ट्रक्चर है हमारा क्लोरोफिल का उसमें चाहिए, और राइबोसोम्स का जो स्ट्रक्चर होता है ना बेटा उसको मेंटेन करने में भी मैग्नीशियम जो है उसकी रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। तो यदि मैग्नीशियम कम रहा तो प्लांट का देखो क्या हालत हो जाती है, और मैग्नीशियम अच्छा रहा तो लीफ भी हरी भरी रहती है और फोटोसिंथेसिस भी अच्छा होगा फिर। तो ये है मैग्नीशियम, ठीक है। तो इसमें आप ऐसा याद रख सकते हैं मैग्नीशियम में कि एक मिस्टर, एक पर्सन है मिस्टर ST, ST से किसी का नाम रख लो, मिस्टर ST मांगे रोज, और रोज क्या मांग रहा है वो भी पेन। तो पेन एक तो डॉक्टर से मांगता है तो DR से, और एक क्लास रिप्रेजेंटेटिव जो है उससे मांग रहा है CR से, याद रहेगा। Maintain the ribosome structure magnesium, ठीक है। रोज RNA और DNA का, RNA and DR, DNA और RNA की सिंथेसिस, CR chlorophyll structure, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग जो है ये याद रख सकते हो, ठीक है बेटा।
यस।
ओके, अब सल्फर तो ऐसे ही याद रहता है बेटा, सल्फेट आयन के फॉर्म में प्लांट एब्जॉर्ब करते हैं। जो सल्फर कंटेनिंग अमाइनो एसिड होते हैं ना, मेथियोनिन और सिस्टीन, ये देख रहे हो, ये यहाँ पे आप सल्फर देख रहे होंगे, तो ये मेथियोनिन है और ये सिस्टीन है, सल्फर कंटेनिंग अमाइनो एसिड। और कुछ कोएंजाइम जो होता है ना, जैसे विटामिन जो होता है, थायमीन, बायोटीन, कोएंजाइम ए, ठीक है, इसकी सिंथेसिस में और एंड इसके बाद आता है फेरोडॉक्सिन, इसमें जो है बेटा सल्फर जो है ये इसेंशियल होता है, ठीक। फिर आता है आयरन। तो बेटा देखो आयरन था तो क्या हुआ और आयरन नहीं था तो क्या हो गया। तो आयरन को प्लांट फेरिक आयन के फॉर्म में एब्जॉर्ब कर रहे हैं, लार्ज अमाउंट में जो है इसकी रिक्वायरमेंट होती है। फंक्शंस देखें तो मेन कंस्टिट्यूएंट जो बेटा प्रोटीन, इलेक्ट्रॉन का ट्रांसपोर्ट, जैसे फेरोडॉक्सिन चाहिए तो उसमें आयरन चाहिए। साइटोक्रोम जो होता है आयरन सल्फर प्रोटीन होता है, हमने पढ़े थे याद है। रिवर्सिबली ऑक्सीडाइज Fe2+ और Fe3+ दोनों फॉर्म में मिलता है जब इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करता है तो। और कैटलेज एंजाइम जो है इसे भी क्या करता है, एक्टिवेट करता है। और क्लोरोफिल का जो फॉर्मेशन जो होता है उसमें भी ये जो है आयरन का रिक्वायरमेंट होता है। मैग्नीज, ठीक है, मैग्नीज की हम बात करें तो इसमें एक ट्रिक है, जैसे मन से वंडर, मन से वंडर ऐसा याद रखना। वाटर का जो स्प्लिटिंग होता है ना उसमें मैग्नीज का रिक्वायरमेंट होता है। मैग्नीज आयन के फॉर्म में ये एब्जॉर्ब कर रहा है प्लांट। और फोटोसिंथेसिस और रेस्पिरेशन और नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म के जो एंजाइम है उसे एक्टिवेट करते हैं। स्प्लिटिंग ऑफ वाटर, तो ऑक्सीजन जो है वो रिलीज हो जाएंगी बेटा फोटोसिंथेसिस में, तो मैग्नीज का एक इंपॉर्टेंट रोल है। नेक्स्ट आता है जिंक। जिंक आयन के फॉर्म में चाहिए प्लांट में एब्जॉर्प्शन। कार्बोक्सिलेज एंजाइम जो होता है उसको एक्टिवेट करता है। और ऑक्सीजन का जो सिंथेसिस जो होता है उसके लिए भी जिंक चाहिए होता है बेटा, ठीक है। तो डायरेक्टली आप इसे याद रख सकते हो। फिर आता है नेक्स्ट कॉपर। कॉपर बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। क्यूप्रिक आयन के फॉर्म में प्लांट इसे एब्जॉर्ब कर रहा है। कंप्लीट जो ओवरऑल मेटाबॉलिज्म प्लांट में जो होता है ना उसके लिए कॉपर चाहिए होता है। आयरन के साथ साथ ये एसोसिएट होता है कुछ जगह पे, तो ये रेडॉक्स रिएक्शन जो होता है ना, पढ़े थे ना हमने कॉम्प्लेक्स 4 इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम में कॉपर था वहाँ पे, और कॉम्प्लेक्स 1 2 3 माइटोकॉन्ड्रिया में जो हो रहा था इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम वहाँ पे आयरन था। तो इस तरह से कॉपर और आयरन दोनों मिलकर काम कर रहे हैं। नेक्स्ट आता है बोरॉन। बोरॉन जो है बेटा utilization and uptake calcium, membrane के फंक्शन में, पॉलन के जर्मिनेशन में, सेल के एलोंगेशन में, सेल के डिफ्रेंसिएशन में और कार्बोहाइड्रेट के ट्रांसलोकेशन में हेल्प करता है ये, ठीक है। इसको याद रखने के लिए एक सिंपल ट्रिक है। आपके पास मोबाइल फ़ोन है बेटा, मोबाइल फ़ोन को ओपन करना, लॉक खोलना पहले, और लॉक खोलने के बाद आपको एक यूसी ब्राउज़र दिखेगा, ठीक है। यूसी ब्राउज़र पे क्लिक करना। जैसे क्लिक करते हो आप तो वहाँ पे एक वेब पेज ओपन होता है, ठीक है। तो वहाँ पे ओपन होगा एक पेज और वहाँ पे लिखा है EDT, everybody dance tonight. ये हो गया ट्रिक बेटा। तो ट्रिक ये है कि यूसी ब्राउज़र पे क्लिक करते ही पेज ओपन होता है और वहाँ लिखा है एवरीबडी डांस टू नाइट। तो UC uptake and utilization of calcium, PG means pollen germination, E means cell elongation, cell differentiation, cell का ट्रांसलोकेशन, और मेम्ब्रेन का फंक्शन तो है ही है। ऐसा आप याद रख सकते हो, सिंपल ट्रिक है, ठीक है। बोरॉन का काफ़ी इंपॉर्टेंट है बोरॉन फिर सेल के लिए। मोलिब्डेनम की हम बात करें तो प्लांट जो है मोलिब्डेट आयन के फॉर्म में एब्जॉर्ब कर रहा है और ये कंपोनेंट होता है बहुत से एंजाइम का, जैसे नाइट्रोजनेज, नाइट्रेट रिडक्टेज, और ये नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म जो है उसमें इसेंशियल होता है मोलिब्डेनम तो, ठीक है। और लास्ट आता है क्लोरीन, ठीक है। जैसे हमने मैग्नीज देखे थे वैसे क्लोराइड आयन के फॉर्म में, और ये भी स्प्लिटिंग ऑफ वाटर जो होता है उसमें क्लोरीन जो है इसेंशियल होता है। सोडियम के साथ और पोटेशियम के साथ जो है बेटा ये डिटरमाइन करता है सॉल्यूट कंसंट्रेशन, जैसे NaCl, KCl पढ़े होंगे आप लोगों ने, ठीक है। तो एनायन और कैटायन बैलेंस में जो है क्लोरीन आयन जो है काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो ये तो देख लिए बेटा हम लोगों ने अभी क्या चीज़, फंक्शंस। फंक्शंस कौन से कौन से आयंस चाहिए, उसका रोल क्या है, कितना एब्जॉर्प्शन कैसे हो रहा है, जिसके अकॉर्डिंग माइक्रो और मैक्रो हम लोगों ने पढ़ लिए। और इसी रिस्पेक्ट में हम लोगों ने यहाँ पर इसके जो सिम्टम्स जो होने चाहिए, उसके फंक्शन जो होने चाहिए वो देखिए। अभी इनका यदि डेफिशिएंसी हो जाए, फंक्शंस तो हमने देख लिए, अब नहीं मिला तो क्या होगा, तो उसका क्या होगा, डेफिशिएंसी हो जाएगा। तो जब डेफिशिएंसी यदि हो गया तो डेफिशिएंसी के कुछ ना कुछ वहाँ पे सिम्टम्स भी रहेंगे। तो फिर नेक्स्ट हम लोगों को यहाँ पे जो देखना है वो क्या देखना है, डेफिशिएंसी सिम्टम्स किसके, जो भी इसेंशियल एलिमेंट है, ठीक है। इसेंशियलिटी का क्राइटेरिया थोड़ी देर पहले हमने देखे, तो जो भी यहाँ पे इसेंशियल एलिमेंट जो है यदि इसका डेफिशिएंसी हुआ तो क्या होगा, ये हम लोगों को यहाँ पे देखना है, समझ गए। तो ये आएगा हमारा नेक्स्ट टॉपिक, क्या चीज़ बेटा, डेफिशिएंसी सिम्टम्स। अब मुझे सबसे पहले आप लोग ये बताओ कि यहाँ तक के सारा पोर्शन सभी लोगों को समझ में आ गया है?
Yes sir.
1 2 3, क्या सभी लोगों का रिस्पॉन्स सही है? ओके गुड, वेरी गुड। ठीक, तो बेटा हमारा plant PHSIOLOGY का ये लास्ट चैप्टर है, ठीक है, और आपका plant PHSIOLOGY जो है ये कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अब plant PHSIOLOGY जैसे ही कंप्लीट हुआ आपका, तो इसके बाद फिर हम लोग जो है आगे नेक्स्ट जो है चैप्टर पे मूव करेंगे, जंप करेंगे। तो अभी मुझे ये बताओ बेटा, ह्यूमन फिजियोलॉजी आपका कंप्लीट हो गया है क्या?
नहीं।
यस या नो?
No.
कौन कौन से चैप्टर नहीं हुए हैं?
Last two chapter 21 22 बाकी है।
ओनली लास्ट के 2 चैप्टर रह गए।
हाँ।
ओके, तो लास्ट के 2 चैप्टर्स आपके जो रह गए हैं, एक काम करूँगा मैं, ठीक है, मैं आपको लास्ट 2 चैप्टर के लिए एक स्पेशल शेड्यूल कर दूंगा बेटा। मे बी क्लास के अलावा एक्स्ट्रा क्लास जो है यदि पॉसिबल हुआ तो वो हम शेड्यूल कर लेंगे, तो आपके जो लास्ट के जो 2 चैप्टर्स है वो हो जाएंगे, ठीक है।
हाँ।
क्योंकि अभी कुछ बैच और भी है, उसमें भी मुझे वो वाले टॉपिक लेना है, तो मैं क्या करूँगा, आप लोगों को मर्ज कर लूँगा उन लोगों के साथ, और मर्ज करने के बाद आप लोगों को वो वाला पोर्शन जो है वो क्लियर करवा दूँगा, ठीक है। तो आसानी से आप लोगों का वो वाला पार्ट जो है वो हो जाएगा। तो इस तरह से ह्यूमन फिजियोलॉजी हो गया आपका, plant PHSIOLOGY भी हो गया, ठीक है। फिर बचा हमारा क्या, और क्या बचे इसके अलावा ये बताओ। फिर 11th almost हो जाता, फिर 12th पे हम चलेंगे। जो रह गए वाले चैप्टर, यूनिट 1 के chapter animal kingdom, structural organisation और सेल यूनिट ऑफ लाइफ, ये 3 चैप्टर रह गए बेटा फिर, है ना।
हम्म।
हेलो,
अच्छा।
हाँ, सेल भी बाकी है।
cell unit of life, structural organisation और एनिमल किंगडम, ये 3 रह गया है।
हम्म।
हम्म।
ओके, सेल, तो सेल यूनिट ऑफ लाइफ तो वो भी थ्योरी जैसे ही है बेटा, है ना, और animal kingdom total example based है।
हम्म।
तो ये दोनों भी क्या करते हैं हम लोग स्लाइड से ही कंप्लीट कर लेते हैं जल्दी से, क्योंकि इसके बाद 12th के जो चैप्टर रहेंगे उसके लिए फिर हम वापस से व्हाइट बोर्ड पे आएंगे, क्योंकि उसके लिए लगेगा टाइम वो वाले पोर्शन को कंप्लीट होने और समझने के लिए।
हाँ।
चलेगा ना? अभी ये समझ रहा ना आपको, स्लाइड से समझा रहा हूँ तो सारी चीज़ें क्लियर हो रही है कि नहीं बताओ पहले।
यस। और
ऐसा कोई पर्सन तो नहीं जिसका प्रॉब्लम हो?
कि नहीं सर इसमें प्रॉब्लम हो रहा है, ऐसा तो नहीं है ना? देखो बेटा सिलेबस जो है, जो थ्योरेटिकल पोर्शन है वो हम जल्दी कर लेंगे तो सिलेबस फास्ट हो जाएगा।
नहीं।
तो जो एक्चुअल पोर्शन जिसे समझना है हमें उसको हम लोग बोर्ड प्रेजेंटेशन से देख सकते हैं, बट बोर्ड प्रेजेंटेशन पे आप जानते हो कि बहुत टाइम लगेगा, है कि नहीं? तो टाइम कवर करना है तो हम यहाँ पे इस तरह से ये वाले पोर्शन को बहुत अच्छी तरह से हम कवर कर सकते हैं, क्योंकि जैसे ही हमारा ऑफलाइन क्लास चालू हो गया तो वो पार्ट फिर हम वापस से बोर्ड पे हम देख लेंगे फिर, ठीक है। चलो ग्रेट। तो एक काम करते हैं, एनिमल किंगडम भी जो है आपका एज it is ऐसे ही समझने वाला है, सेल यूनिट ऑफ लाइफ जो है ये भी एज it is ऐसे ही समझने वाला है। तो इसे हम लोग इसके बाद यही वाला पढ़ लेते हैं और फिर आपका एक एक्स्ट्रा क्लास शेड्यूल कर लेता हूँ मैं जैसे पॉसिबल होता है बीच में, तो उसमें आपका न्यूरल कंट्रोल और साथ ही साथ हार्मोनल कंट्रोल जो है, ठीक है, ये वाला पोर्शन जो है वो हम कवर कर लेंगे एक्स्ट्रा टाइम स्लॉट लेकर के।
हम्म,
तो मैं आपको ये शेड्यूल कर दूंगा सारा कुछ, ठीक। तो अब नेक्स्ट हम लोगों को जो देखना है डेफिशिएंसी सिम्टम्स देखना है। तो एसेंशियल मिनरल एलिमेंट जो है इसमें क्या डेफिशिएंसी हो रही है और डेफिशिएंसी के सिम्टम। आज का क्लास, इसके बाद क्लास है क्या आपका? और
हाँ, फिजिक्स का।
फिजिक्स का क्लास है क्या?
हाँ सर।
कितने बजे से?
5:45।
5:45। चलो तो डेफिशिएंसी सिम्टम्स छोटा सा ही है, डेफिशिएंसी टॉक्सिसिटी, ट्रांसलोकेशन, फिर सॉइल एज रिजर्वायर। चलो एक काम करते हैं, चलो ये देख ही लेते हैं हम लोग, ठीक है, जल्दी से हम देख लेते हैं, क्यों छोड़े इसे, फिर उसके बाद फिर आगे देखेंगे। तो डेफिशिएंसी से तो एक चीज़ हमें समझ में आ गई बेटा, ठीक है, क्या चीज़, यदि प्लांट में अभी थोड़ी देर पहले हमने देखे क्या चीज़, उसका जो क्रिटिकल कंसंट्रेशन होता है, ठीक है, क्रिटिकल कंसंट्रेशन जो हम लोगों ने देखे कितना है क्रिटिकल कंसंट्रेशन, 10 मिली मोल पर केजी उसके ड्राई वेट के अकॉर्डिंग, ठीक है, इतना कंसंट्रेशन चाहिए। यदि इससे कम रहा तो वो माइक्रो और इससे ज़्यादा रहा तो मैक्रो। तो मैक्रो एलिमेंट के लिए यदि इतना चाहिए और इससे कम यदि मिलता है तो क्या होगा बेटा, डेफिशिएंसी हो जाएगी।
तो प्लांट की जो ग्रोथ है यदि कम होगा तो ऑब्वियसली प्लांट की जो ग्रोथ है उस पर अफेक्ट होगा, प्लांट का ग्रोथ जो है वो प्रॉपर नहीं हो पाएगा।
हाँ।
ठीक है, तो अब प्लांट का ग्रोथ जो है ये अफेक्ट हो रहा है डायरेक्टली या फिर इनडायरेक्टली। ठीक, तो अब यहाँ पे प्लांट का जो ग्रोथ अफेक्ट हो रहा है, रिटार्टेड हो रहा है, तो यहाँ पे प्लांट में जो है क्या होंगे बेटा, कुछ ना कुछ मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस देखने को मिलेंगे। ठीक है, अब ये क्या हो सकते हैं? ठीक है बेटा, एक मिनट मुझे कॉल आ रहा है। हाँ बेटा देखो, तो प्लांट में यदि डेफिशिएंसी हुई तो प्लांट में कुछ ना कुछ मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस देखने को मिलेंगे। वो क्या हो सकते हैं? तो देखो बेटा, प्लांट की लीफ जो है अलग अलग टाइप की आपको दिखाई दे रही है। ठीक है, नेक्रोसिस हो सकता है, क्लोरोसिस हो सकता है, वेन जो है उसमें भी प्रॉब्लम हो सकती है, लीफ फॉलिंग जो है, ग्रोथ जो है रिटार्डेड हो सकती है, तो रिटार्डेड the plant growth. तो ये जो डिफिशियंसी हुआ एसेंशियल एलिमेंट का, तो सबसे पहले तो ग्रोथ जो है वो रिटार्डेड हो गया। ठीक है, पॉइंट नंबर 1। ठीक, प्लांट में जो मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस जो है ये एसोसिएटेड होता है बेटा एक तो मोबिलिटी ऑफ एलिमेंट से भी। ठीक है, मोबिलिटी जो एलिमेंट की होती है उससे भी जो है प्लांट में ये जो है कंडीशन देखने को मिल सकती है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे मोबाइल एलिमेंट कौन से होते हैं और इमोबाइल एलिमेंट कौन से होते हैं वो हम लोगों को देखना पड़ेगा। ठीक है, फिर हम टॉपिक पे वापस से आते हैं। तो पहली चीज़ तो यहाँ पे मोबिलिटी ऑफ एलिमेंट यदि हम देखें तो एलिमेंट की यदि हम बात करें, ठीक है, तो या तो एलिमेंट मूव कर पाएंगे तो उसको हम क्या कहेंगे बेटा, मोबाइल एलिमेंट। और यदि वो मूव नहीं कर सकते तो उनको क्या कहेंगे,
Non mobile.
Non mobile element. Okay, तो अब यहाँ पे जैसे कि फॉर एग्जांपल मोबाइल में क्या होता है, जैसे कि सपोज कोई एक लीफ है, ये ओल्ड लीफ हो गई है, ठीक है, तो ओल्ड लीफ अब इसका फॉल है, मतलब ये झड़ने वाली है, डेड होने वाली है ये। तो डेड होने के बाद क्या करेंगी ये अपने कुछ एलिमेंट जो यहाँ से जो न्यू लीफ जो ओरिजिनेट हो रही थी उसको क्या करेंगी, ये दे देगी। तो ऐसे एलिमेंट जो मूव कर सकते हैं उसको हम कहते हैं मोबाइल एलिमेंट। तो ओल्ड लीफ से जो ग्रोइंग टिप जो होता है, क्या चीज, ओल्ड लीफ से जो भी ग्रोइंग टिप जो होगा वहां पे एलिमेंट्स जो है क्या कर रहे हैं, मूव कर रहे हैं। तो इस टाइप के एलिमेंट को मोबाइल एलिमेंट कहते हैं। जैसे कि जो बायोमोलिक्यूल्स जो होते हैं वहाँ पे कंटेन होते हैं एलिमेंट्स, तो ये ब्रेक होते हैं यंग लीफ से और वो क्या कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं। और कुछ एलिमेंट जो होते हैं वो नॉन मोबाइल या इमोबाइल होते हैं, तो वो फ्रीली उसका मूवमेंट देखने को नहीं मिलता।
ठीक है, जैसे कि कुछ प्लांट का जो स्ट्रक्चरल कंपोनेंट जो फॉर्म किए हैं, जैसे सेल वॉल, कैल्शियम, कैल्शियम मूव करेगा क्या? नहीं, थोड़ी देर पहले मैं यही पूछ रहा था आपसे, बट आपका आंसर नहीं मिला। तो देखो इसे याद रखो, कैल्शियम जो है बेटा मिडल लेमिला जो होती है प्लांट की सेल वॉल का, वो कैल्शियम से बना हुआ है, तो ये स्ट्रक्चरल कंपोनेंट है। तो इस केस में आप कैल्शियम को मूव करवा पाओगे क्या? नहीं, ये तो वो उसके स्ट्रक्चरल कंपोनेंट है, सेल वॉल का एक पार्ट हो गया।
नहीं। हम्म।
तो पार्ट जो स्ट्रक्चरल कंपोनेंट रहेगा तो उस केस में जो एलिमेंट्स जो होते हैं वो मूव नहीं करेंगे, समझे? तो अभी यहाँ पे देखो कुछ और पॉइंट्स जो है हमें समझना है। तो इसमें देखिए कंसंट्रेशन जो इसेंशियल एलिमेंट का जो होता है बिलो रहा तो प्लांट ग्रोथ रिटार्टेड हो जाएगा, इस टर्म को क्रिटिकल कंसंट्रेशन कहते हैं। इस एलिमेंट को हम क्या कहेंगे, deficient when present the below the critical concentration. तो मॉर्फोलॉजिकल चेंज जो है देखने को मिलता है डेफिशिएंसी या एब्सेंस हुआ एलिमेंट का, तो इसे क्या कहते हैं, डेफिशिएंसी सिम्टम्स कहते हैं। फिर डेफिशिएंसी सिम्टम्स जो एसेंशियल एलिमेंट का ओल्ड लीफ या बायोमोलिक्यूल कंटेंट जो एलिमेंट होते हैं जब ब्रेकडाउन होते हैं तो इस एलिमेंट अवेलेबल होता है तो मोबिलाइज हो जाएगा यंगर लीफ का। तो एलिमेंट जो है ये रिलेटिवली जो इमोबाइल होते हैं या जो ट्रांसपोर्ट नहीं हो सकते मेच्योर ऑर्गन पे, कब, जब वो स्ट्रक्चरल कंपोनेंट होता है। तो सबसे पहले वो यंग टिश्यू में ही देखने को मिलते हैं, जैसे सल्फर और कैल्शियम जो है ये स्ट्रक्चरल कंपोनेंट होता है, मैग्नीशियम भी क्लोरोफिल का होता है, आयरन भी, सल्फर भी। तो ये सारे जो कंपोनेंट जो होते हैं इजीली मोबाइल नहीं होते। तो मिनरल न्यूट्रिशन का जो ग्रेट सिग्निफिकेंस बेटा एग्रीकल्चर और हॉर्टिकल्चर में जो है रोल होता है, ठीक है। फिर इसके बाद जो डेफिशिएंसी सिम्टम्स क्या हो सकता है, क्लोरोसिस हो सकता है, नेक्रोसिस हो सकता है, स्टंटेड ग्रोथ हो सकता है, प्री मेच्योर फॉल लीफ हो सकता है, बड एंड का इनिशिएशन हो सकता है और सेल का डिवीजन जो है। तो ये सारी कंडीशन जो है बेटा डेफिशिएंसी की वजह से देखने को मिलेगी, ठीक है। तो इसमें देखो आपको एक जो पॉइंट दिखाई दे रहा है, सबसे पहले क्लोरोसिस। क्लोरोसिस हुआ मतलब लॉस ऑफ क्लोरोफिल, जिसकी वजह से लीफ येलो हो जाएगी क्योंकि फोटोसिंथेसिस नहीं हो रहा है। तो डेफिशिएंसी किसकी वजह से होता है, nitrogen, potassium, magnesium, sulphur, iron, manganese, zinc और मोलिब्डेनम। नेक्रोसिस जो बेटा टिश्यू का डेथ हो जाता है कैल्शियम, मैग्नीशियम, कॉपर और पोटेशियम की वजह से। यदि लो लेवल रहा नाइट्रोजन, पोटेशियम, सल्फर और मोलिब्डेनम का तो इनिबिट हो जाएगा सेल डिवीजन, और लो कंसंट्रेशन रहा नाइट्रोजन, सल्फर और मोलिब्डेनम का तो फ्लावरिंग उस प्लांट में देखने को नहीं मिलेगी। तो इसको समझने के लिए भी बेटा हम लोग यहाँ पे एक ट्रिक जो है वो देख सकते हैं, ठीक है, जिसकी हेल्प से ये वाला पोर्शन आप इजीली याद रख पाओगे, ठीक है। तो इजीली जो है इस पोर्शन को याद रखने के लिए बेटा जैसे कि एक ट्रिक सबसे पहले हम लोग देखते हैं नेक्रोसिस के लिए। किसके लिए?
नेक्रोसिस। तो नेक्रोसिस में आप ट्रिक याद रखो, जैसे काकू बोलते हैं ना मराठी में, काकू का मग, काकू CACUK और MG, ये हो गया नेक्रोसिस आपका। देख लो आप नीचे दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है। क्लोरोसिस, क्लोरोसिस में बहुत सारे एलिमेंट्स आ रहे हैं, तो क्लोरोसिस में ऐसा याद रखना बेटा, मोशन, मोशन मेरी जिंदगी, ठीक है, मोशन मेरी जिंदगी का, जैसे बोलते हैं ना मेरी जिंदगी का मांगे मोर, ऐड आती थी ना पेप्सी, तो मोशन मेरी जिंदगी का मांगे आयरन, आप ऐसा याद रखो। तो मोशन SN मांगे MN जिंदगी का मांगे आयरन, तो देखो मोशन तीनों भी इसमें आ जा रहा है, आ गया तीनों भी। फिर मेरी जिंदगी का मांगे आयरन, क्लोरोसिस याद हो जाएगा, ठीक है बेटा। फिर इसके बाद आता है, हम लोग इसी में देख सकते हैं सनम, ठीक है, क्या देख सकते हैं, सनम, SNMO, सनम के, सनम रे आई थी ना मूवी, सनम रे, तो सनम के, तो सनम के में क्या हो गया, इनिबिशन ऑफ सेल डिवीजन, ठीक है, सेल डिवीजन इनिबिट हो गया। और सिर्फ सनम यहाँ पे रहेगा तो फ्लावरिंग डिले हो जाती है, जब सेल ही नहीं बनेगा तब फ्लावर नहीं बनेगा, तो सेल नहीं बनेगा तो उसको ज़्यादा चाहिए, तो फ्लावर में कम हो जाता है, तो ऐसा भी याद रख सकते हो। तो ये हो गया क्या चीज़ बेटा आपका deficiency symptoms of essential element, ठीक है, क्या चीज़, deficiency symptoms of essential element, समझ गया। हेलो, I hope आपको ये वाला पोर्शन जो है अच्छे से लर्न हो जाएगा, थोड़ा सा प्रैक्टिस करना पड़ेगा, ठीक है, Maximum student को इसमें प्रॉब्लम होती नहीं तो, ठीक है।
Yes.
तो अभी मोबाइल और इमोबाइल एलिमेंट जो मैंने समझाया था वो वाला एक बार मैं रिवाइज करवा दे रहा हूँ, कौन कौन से एलिमेंट मोबाइल और कौन कौन से इमोबाइल रहेंगे, ठीक है। तो मोबाइल में क्या रहेंगे बेटा, नाइट्रोजन, पोटेशियम और मैग्नीशियम, ये जो है मोबाइल रहेंगे। और इनका डेफिशिएंसी होगा तो सबसे पहले जो है कहाँ पे अपीयर होगा बेटा, ये ओल्ड लीफ पे ही देखने को मिलेंगे, ठीक है। और इमोबाइल का अपीयर जो होगा यंग लीफ पे होगा, जैसे कैल्शियम की हम बात करें, ठीक है। तो यंग लीफ और ओल्ड लीफ ये आपको याद रखना है कब कहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक। फिर नेक्रोसिस क्लोरोसिस क्या होता है, इसके टर्म्स मैंने समझाए।
हम्म।
इसी के साथ साथ अब आती है टॉक्सिसिटी, तो टॉक्सिसिटी वाला पोर्शन कल देख लेंगे।
सर।
हाँ बेटा बोलो।
सर सल्फर इमोबाइल है कि मोबाइल है?
इमोबाइल है बेटा।
ट्रांसपोर्ट में तो मोबाइल भी है।
हाँ।
सल्फर देखो, सल्फर क्या है, बायोटिन। एक मिनट, हाँ देखो ये इसको हम ऐसे याद रख सकते हैं। कहाँ पे, सबसे पहले आप सल्फर पे आइए और सल्फर का आप फंक्शंस देखिए। तो सल्फर जो है प्रेजेंट होता है 2 अमाइनो एसिड सिस्टीन और मिथ्योनिन में, और फिर कुछ कोएंजाइम विटामिन जैसे थायमिन, बायोटिन, इसका भी कंपोनेंट है, और फेराडॉक्सिन का भी। तो यदि ये स्ट्रक्चरल कंपोनेंट है तो ये इमोबाइल हो जाएगा, ठीक है। और बायोमोलिक्यूल का पार्ट है तो वो मोबाइल हो सकता है। तो अब बायोमोलिक्यूल में हम जैसे देखें या फिर विटामिन्स भी यदि हम देखें, ठीक है, तो ये तो कोई प्रॉब्लम नहीं, तो उस केस में हम मोबाइल कह सकते हैं। तो यदि वो मोबाइल हो रहा है तो फिर वो सिर्फ स्ट्रक्चरल कंपोनेंट के टर्म में हम नहीं देखेंगे, तो फिर हम उसे मोबाइल कह देंगे फिर, समझे बेटा। उस केस में
हाँ, पर अगर दोनों ऑप्शन रहे कैल्शियम और सल्फर तो फिर दोनों को करेंगे क्या इमोबाइल में?
दोनों आपको नहीं, दोनों आपको एक साथ नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। फिर इस केस में जनरली जो है इमोबाइल नहीं रखेंगे उसको, सिर्फ आप कैल्शियम जो है उसी को इमोबाइल बोलेंगे, सल्फर को नहीं बोलेंगे, सल्फर को मोबाइल ही कहेंगे फिर,
हम्म।
ठीक है, समझा।
यस।
यस।
चलो और कुछ क्वेश्चन पूछना है किसी को, रिस्पॉन्स करो जल्दी से, ताकि आगे का पोर्शन जो है उससे रिलेटेड डिस्कशन कर सके हम और आगे बढ़ सके।
क्लियर हो गया? ठीक।
यस.
अच्छा मुझे ये बताओ, मेरे को थोड़ा डाउट हो रहा है, कैल्शियम, सल्फर और आयरन।
हाँ।
सल्फर का क्या बोल रहे हो बेटा आप, मोबाइल की इमोबाइल? Sulphur Mobile पर देख लेते हैं।
mobile. हम्म।
वैसे सल्फर जो है इमोबाइल ही होना चाहिए। किधर गया अपना ट्रांसपोर्ट वाला पेज, देख लेता हूँ कहाँ पे दिया बेटा, पेज नंबर बताओ।
Page 190.
190।
190।
Yes. 190 para second, translocation of mineral ions का।
Small amount phosphorus, कहाँ कहाँ translocation of,
Mineral ions.
हाँ उसका कौन सा
Second para, last third line.
Third
Second para की,
Last third line. Elements most readily mobilized.
Second para में आ रहा है या थर्ड में आ रहा है?
थर्ड पैरा में आ रहा है।
थर्ड ना। Element mostly readily mobilize are phosphorus, sulphur, nitrogen and potassium. ये रेडिली मोबिलाइज, ठीक है। उसके नीचे देखो क्या दिया हुआ है, addition small amount carry on some element structural component calcium are not remobilize. ठीक है बेटा, कैल्शियम ही याद रखो, बाकी सारे रेडिली मोबिलाइज है, ठीक है।
हम्म।
क्योंकि यहाँ पे अपने मिनरल में यदि हम देखें, किधर गया मिनरल का अपना पार्ट जहाँ पे हम देख रहे थे,
196। नहीं, 198।
198, एक मिनट, हाँ कौन सा इसमें दिया हुआ है, सल्फर दिया है क्या यहाँ पर? Calcium is a part, direct ये कह दिया ना स्ट्रक्चरल कंपोनेंट, तो ये इजीली रिलीज नहीं होता। सिर्फ कैल्शियम दिया है बेटा यहाँ पर भी, सल्फर जो है वो मोबाइल में आ जाएगा, ठीक है, और सिर्फ कैल्शियम जो है इमोबाइल रहेगा। सल्फर को आप मोबाइल नहीं कह सकते, सल्फर को मोबाइल कह सकते हैं, ठीक है।
हम्म।
तो कैल्शियम ही है जो मोबाइल नहीं रहेगा, बाकी सारे जो है वो रहेंगे।
हम्म।
हाँ।
ठीक है बेटा, जो एनसीईआरटी ने दिया है वही हमें याद रखना है, उसके अलावा एक्स्ट्रा हमें कुछ नहीं जाना है। ठीक है, रेफरेंसेस यदि लोगे तो उसमें मे बी कुछ डिफरेंट मिले, बट वहाँ जाना ही नहीं है ना, जो एनसीईआरटी बता रहा है वही हमको याद रखना है और क्वेश्चंस उसी के बेस पर पूछे जाएंगे और वही करेक्ट माने जाएंगे।
हाँ।
ओके चलो तो एंड करें फिर आज का क्लास।
यस।
यस।
चलो मैं आपको बीच में एक्स्ट्रा क्लास का शेड्यूल दूंगा। वैसे ये mineral nutrition, plant growth hormone, ये सब हम लोगों को किसी क्लास के साथ मर्ज होके पढ़ना था, बट कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, हमने पढ़ लिए। तो अभी हम मे बी शेड्यूल कर सकते हैं, क्योंकि आपका मैंने फास्ट करा दिया, वो उन लोगों का भी होने का ही है ये सारी चीज़। हाँ एक बैच में हो गया, पहले करा दिया मैंने, एक बैच में होने का है। ठीक है, तो वो मिलते हैं फिर नेक्स्ट इसमें, जो भी शेड्यूलिंग रहेंगी वो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। 3 चैप्टर हमको एक्स्ट्रा के देखना है ना, अभी हमें 5 चैप्टर रह गए इसके बाद हमारे, है ना।
हाँ।
तो इसमें हम लोग एक काम करेंगे, सबसे पहले हम लोग सेल यूनिट ऑफ लाइफ जो है इस चैप्टर के बाद देख लेंगे।
हाँ।
ठीक है बेटा,
हम्म।
यस।
यस।
चलो ओके बाय।